वर्ल्ड कप से पहले किर्केट जगत में मचा हट कंप इस खिलाडी ने अचाना कप्तानी छोड़ने का ले लिया फैंसला दोस्तो भाग पहली बार पूरे वर्ल्ड कप का अकेले ही में जबानी कर रहा है वर्ल कप 2023 का अगाज 5 अक्टूबर से होगा और फाइनल 19 नौवंबर को खेला जाएगा लेकिन दोस्तो इस टूनामेंट से पहले किर्केट जगत में खलवाली मच गई है ये के स्टार किलाडी वर्ल कप 2023 से पहले अपने कप्तानी के पद से इस्तिपा दे सकता है खबरों के मुताबिक इस मुद्दे पर फैसला लेने के लिए किर्केट बोर्ड ने भी जल्द पैशा करने का फैसला किया है दोस्तों बात दरसल यह है कि एसिया कप 2023 के फाइनल में हार के बाद स्रिलंका कप्तान दासुन सनाका के भारत में वंडे वर्ल कप 2023 से पाइलेट टीम के कप्तान के रूप में पच छोडने की संभावना है रिपोर्ट के मुताविक स्रिलंका किर्केट जल्द इस पर आखरी फैसला ले सकता है सनाका टीम के सर्वसेस्ट अल्राउंडरों में से एक है और उन्होंने लंकाई टीम को एक मजबूती काई बनाया है लेकिन हाली में फाइनल में भात के खिलाफ मिली हार के बाद ये बड़ा फैसला लिया जा सकता है मीरिया रिपोर्ट के मुताविक दासुन सनाका की जगा कुसल मेंडीज को स्रिलंकाई टीम का नया केप्तान बनाया जा सकता है उसल मेंडी स्रिलंका के लिए 112 वंडे मैच खेल चुके हैं उन्होंने हाली में काफी संदार परदसम भी किया है वह स्रिलंका के लिए 60 टेस्ट और 55 टी-20 मैच भी खेल चुके हैं एसियागप के फाइनल में मिली करारी हार के बाद दासुन सनाका ने फैंसों से माफी भी मांगी थी उन्होंने कहा था पाच परमुख खिलाडियों के बिना हम फाइनल तक पहुँचे दो साल पहले हम जिसके स्थिती में थे यह अच्छा संकेत है हम अपने प्रसंसों को का धन्यबाद देते हैं और उनसे माफी भी मांगते हैं कि हमने उन्हें निरास किया भारत के टीम को संदार परदसन के लिए बदाई और दोस्तों स्रिलंका किर्केट की यही और स्थिरता के कारण साथ अभी तक One Day World Cup किर्केट के लिए स्रिलंका ही टीम का एलान नहीं किया गया है किरिकेट से जुड़ी ऐसे ही ताजा और लेटेश ख़बरों के लिए हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप हमें फेस्बूक पर देख रहे हैं